कि वेल्कम तर्फीयाव इंटर्नाशनल स्कूल अंध्रासिस वारी इस्टुड़ा आपिए एपयसे जाएट गर पर रहीं शुरक्षित रहीं मांक्स लगा कर रखिए बार बार हैंड संइटाईजर हैंड पोश केजिए ओके बेटा, बेटा, class कौन सी है, आपकी class, first और subject कौन सा पढ़ने जा रहे हैं, कौन सा subject ही है, maths, maths में हमारा revision चलरहा है, किस चीछ का revision चलरहा है, क्या करवा रहे हैं, table करवा रहे हैं, कौन कौन से table कर लिए अब तक हमने, 0, 1, 2, और 3, हमने 4 table कर लिए, ओके, तो आज हम कौन कर रहे हैं पढ़िए टेबल और फोर कॉंसी टेबल करेंगे तो बेटा सभी वैच्छे टाइम बेस नहीं करेंगे जल्दी से जल्दी अपनी इंग्लिश की अपनी मैट्स की लेंगे पेंसे शॉपने देशर लेंगे और रेडियो जर्फ काम खेले कौन सी नोट बुक लेंगे मैट्स की मैट्स का वर्फ क्या है तो को इस में करना है ज़िए शुलू करते हैं आपके ऐसे बॉक्स वाली एक आपने हर एक लैटर को लाइन से टुरइंड से टूच करके क्या है गा, four, four बंचा, four, four, two, zero, four, two, zero, eight, four, three, zero, four, three, zero, twelve, four, four, zero, four, four, zero, sixteen, four, five, zero, four, five, zero, twenty, four, six, zero, four, six, zero, twenty-four, four, seven, zero, four, seven, zero, twenty-eight, four, eight, zero, four, eight, zero, four, eight, zero, thirty-two, four, nine, zero, four, nine, zero, four, nine, zero, thirty-six, and four, ten, zero, four, ten, zero, forty, four, ten, zero, forty, देखिए, मैम ने हर एक नमबर को मैम ने टच करकर लिखा लाइन से, हना, तो चलो, अब इसकी रेडिंग भी आने चाहिए, आप भी पहली बार नहीं कर रहे हो, आपने कली बार कर चुका है, मैम अब तो रिवी से नहीं कर वा रहे हैं, आपको ब्लेंट भी हो जाना चाहिए चलो अब रिडिंग करते हैं, 4-1-4, 4-2-0-8, 4-3-0-12, 4-4-0-16, 4-5-0-20, 4-6-0-24, 4-7-0-28, 4-8-0-32, 4-9-0-36, and 4-10-0-40, एक बार फिर रिडिंग करते हैं, 4-1-0-4, 4-2-0-8, 4-3-0-12, 4-4-0-16, 4-5-0-20, 4-6-0-24, 4-7-0-28, 4-8-0-32, 4-9-0-36, and 4-10-0-40, तो आपने आज क्या करना है, फोर की टेबर, लेंड करनी है, और राइट करना है, अपने मैच की नोट बुक में, और सभी बच्चों ने, अपने ममी पापा का कहना माना है, अपने बड़ों का कहना माना है, उन्हें तंग नहीं करना, टाइम टू टाइम अपना वर्क करना है, और डेली मैम को चेकिंग क्लिए वर्क भी सेंड करना है ओके बेटा सभी बच्चों ने इस बात का ध्यान रखना है कि पैरेंट्स को कोई बच्छा तंग नहीं करेगा अपना वर्क खुद से करना है ओके बेटा थैंक यू हाव नाइस डी बाबा बेटा टेक क्योर